तो आज हम डिस्कस करेंगे सैलरी हाइक कितनी होती है। एक रोल है statistical programmer जिसमें sas software use होता है और ये जो रोल है वो clinical industry में होता है। तो सबसे पहले अगर आप एज अ फ्रेशर ज्वाइन करते हो तो मैं एवरेज सिनेरियो की बात करूंगा, हाई या लो की नहीं। ऑन एवरेज 4 LPA पे आप इंडस्ट्री में एंटर होते हो इस रोल पे। हाई कितना जाता है? हाई अप टू 10 LPA, 9 LPA या 11 LPA तक जाता है। और लो मैंने देखा है अराउंड 2.5 या 3 ही इसका लो है, मैंने मोस्टली देखा है इस रोल के लिए। Let suppose आपने 3 LPA पे आपकी जर्नी स्टार्ट की, तो आपको पहले साल अगर आपने काम किया सेम कंपनी में तो आपको 1 ईयर बाद कितना हाइक मिल सकता है, या जो भी प्रमोशन साइकिल है 1.5 ईयर बाद आपको कितना हाइक मिल सकता है। तो अगर आप 3 LPA पे हायर हुए हो तो क्योंकि आप लोअर पार्ट में फॉल करते हो तो आपको जो हाइक मिल सकता है वो अप टू 50 और 60% मिल सकता है और मे बी 80% भी मिल सकता है, डिपेंड अपॉन your performance. तो सेम कंपनी में आपको अप टू 60% मिल सकता है, okay, depend upon your performance. और let suppose आपने इस रोल पे प्रमोट हो गए, आप नेक्स्ट पोजीशन पे चले गए statistical programmer 1 पे। अब statistical programmer 1 से आप statistical programmer 2 पे जाते हो, अगेन ये सिनेरियो हम सेम कंपनी में लेते हैं, तो अगेन आप 50% या 40% या इतना हाइक एज्यूम कर सकते हो आपकी करंट सैलरी पे। Let suppose कि आपको 2-3 साल हो गए, ठीक है, और आप statistical programmer 2 पोजीशन पे हो और इस पोजीशन पे आपको 2-3 साल हो गए, आप कंपनी स्विच करते हो, तो let suppose अगर आपकी सैलरी 5 LPA है सेम कंपनी में, ये पोजीशन statistical programmer 2 है, अगर आप कंपनी स्विच करते हो तो ये जा सकता है अप टू 10 और 12 LPA तक 2 या 3 साल में, और सेम कंपनी में भी आपको 50% या 40% तक का हाइक मिल सकता है। कमिंग टू सीनियर की पोजीशन, सीनियर की पोजीशन पे आप इजीली 12-13 एज्यूम कर सकते हो, उसके बाद आप एज्यूम कर सकते हो 14, और ऊपर के ब्रैकेट में जाएं तो आप 16-17 एज्यूम कर सकते हो और 14-15 एवरेज सिनेरियो में, ठीक है। सीनियर के बाद प्रिंसिपल या लीड की पोजीशंस ले लो, उनके बाद जैसे जैसे आप ऊपर जाते हो ना, let suppose 15-16 पे, तब हाइक्स होते हैं लेकिन उतने ज़्यादा नहीं होते। तो सीनियर के बाद जब आप प्रिंसिपल पे जाते हो या सीनियर पे ही रहते हुए मैंने देखा कि आप मैक्सिमम 20 तक जा सकते हो। उसके बाद आप प्रिंसिपल या लीड की पोजीशन पे जाते हो तब आपके हाइक और सेम रोल पे भी 20-30% होते हैं, ठीक है। उस लेवल पे हम डिस्कस नहीं करेंगे because mostly लोग इन्हीं रोल्स पे जो बिगिनिंग के 5 ईयर्स के जो सीनियर तक के रोल होते हैं ना, उसमें ज़्यादा इंटरेस्ट होता है। और एक चीज़ ध्यान में रखो, आपका जो इंक्रीमेंट या हाइक होता है ना वो प्योरली बेस्ड होता है आपके परफॉर्मेंस पे, क्योंकि इन पोजीशंस पे बेसिक पे ही काफ़ी हाई होता है, आपका ग्रेड भी हाई होता है, तो आपको पे तो हाई मिलता है, बट अगेन जब जैसा आप काम करते हो वैसा आपको प्रमोशन मिलता जाएगा। Now coming to second point, ऊपर की पोजीशन पे बहुत ज़्यादा हाइक नहीं मिलता, मिलता है बट बहुत ज़्यादा नहीं, जब आप 15 या 20 LPA के ऊपर चले जाते हो, क्योंकि आपकी सैलरी ऑलरेडी काफ़ी हाई रहती है। अब 20 LPA पे अगर वो आप 100% दे रहे हैं तो आपको काफ़ी तगड़ा हाइक देना पड़ जाएगा, राइट। 100% हाइक देते हैं तो 20 का 100% कितना हो गया, 40 हो गया, राइट। 50% कितना हो गया, 10 हो गया। सो उस लेवल पे हाइक मतलब तरह का नहीं मिलता जितना आपको बिगनिंग लेवल पे मिलता है। अब बिगनिंग लेवल पे भी कैसा आता है, let suppose as a fresher मेरे कोई स्टूडेंट थे, उन्होंने 3 LPA पे ज्वाइन किया तो उनको हाइक 60%, 50% या 40% अच्छा खासा मिला, या उन्होंने स्विच किया तो अच्छा हाइक मिला, या तो सेम कंपनी में थे तो भी अच्छा हाइक मिला। अब मेरे स्टूडेंट ने ही 9.5 LPA, okay, या 9 LPA तक पे ज्वाइन किया एज अ फ्रेशर, तब उनका जो इंक्रीमेंट होगा एज अ फ्रेशर 9 LPA पे ज्वाइन किया तो उतना ज़्यादा नहीं होगा। नो डाउट हाइक उनका भी अच्छा होगा क्योंकि अब कंपनी काफ़ी बड़ी है तो उनके पास फंड्स है देने के लिए। बट एट the end ये चीज़ ध्यान में रखना, अगर आप जो सैलरी ले रहे हो, क्योंकि इन पोजीशंस पे खास करके मैं statistical programmer इस पोजीशन की बात कर रहा हूँ, compare to all other positions यहाँ पे पे काफ़ी अच्छा है। एंड जॉब सेफ्टी की तो लाइक बात ही मत करो, because एक क्लिनिकल रिसर्च इंडस्ट्री है I believe यहाँ पे, और ये particular role clinical research industry में statistical programmer जो रोल है वो काफ़ी वैल्यूबल है अपने आप में। तो सेफ भी है, वैल्यूबल भी है। बट एक चीज़ ध्यान में रखना, ये मैं हमेशा एज ए ह्यूमन मानता हूँ कि मैं जितना पे ले रहा हूँ मुझे पता होना चाहिए कि मैं उस हिसाब का जस्टिफाई भी कर रहा हूँ उस रोल को, अच्छे से आउटपुट भी दे रहा हूँ, काम भी दे रहा हूँ, और मैं अपना फाइनेंशियली ग्रो नहीं कर रहा, मैं टेक्निकली भी ग्रो कर रहा हूँ। हर 1-2 साल बाद मैं टेक्निकली भी चीज़ें सीख रहा हूँ। आप फाइनेंशियली तो ग्रो कर जाते हो because इस रोल पे पे काफ़ी हैवी है, लेकिन अगर आप टेक्निकली भी ग्रो करोगे तो काफ़ी अच्छा रहेगा आपके लिए। आप इंडिया में काम करते हो तो भी, आपको बाहर जाना है तो भी, और ये जॉब रोल पे आप किसी भी कंट्री में काम कर सकते हो। ऐसा ज़रूरी नहीं कि आप इंडिया में ही ये जॉब रोल पे रहो। हाइक्स की यहाँ पे कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, सेफ्टी की भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, पे की भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। स्विच करते हो कंपनी में तो भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा, काफ़ी अच्छा हाइक या पे मिलेगा। एक चीज़ हमेशा ध्यान में रखना, एट the end वापस वही बोलूँगा कि आप टेक्निकली भी ग्रो कर रहे हो, क्योंकि इस रोल पे फाइनेंशियली तो ग्रो कर जाते हो, क्योंकि कंपनी को एक मिनिमम पे देना ही पड़ता है आपको रिटेन करने के लिए, या उतना हाइक देना ही पड़ता है क्योंकि मार्केट में डिमांड है इस रोल की, ठीक है। लेकिन आप टेक्निकली ग्रो करोगे तो अच्छा रहेगा। किसी भी सिनेरियो में आप हमेशा टॉप पोजिशन पे या टॉप प्रायोरिटी पे आओगे। आप जल्दी से मैनेजर भी बन सकते हो या सीनियर भी बन सकते हो। मैं एक चीज़ बताता हूँ, IT industry में मैंने कॉमन चीज़ देखी, जो बंदा या जो लोग काफ़ी अच्छे से काम कर रहे होते हैं और सेम कंपनी में काम कर रहे होते हैं, तो मैंने देखा है 6 या 7 या 8 इयर्स में उन्हें मैनेजर बना दिया जाता है। लाइक मैंने ऐसा भी देखा है कि 4 या 5 इयर्स में भी मैनेजर बना दिया गया है। तो गाइज हाँ, आप अच्छे से काम करते हो तो आप पोजीशंस भी जल्दी ले सकते हो, सीनियर की पोजीशंस ले सकते हो जल्दी, तो पे तो अच्छा मिलता ही है, आपको पोजीशन भी मिलती है, अच्छा रिस्पेक्ट भी मिलता है। तो यही बोलूँगा, सारी चीज़ें काफ़ी अच्छी हैं, लेकिन जो टेक्निकल वाला पार्ट है वहाँ पे ग्रो अच्छे से करना, ठीक है। क्योंकि क्या होता है, एक बार हमें पैसे मिलने लगते हैं ना, तो कई बार हम टेक्निकल चीज़ों पे, सीखने वाले चीज़ों पे हम ध्यान देना कम कर देते हैं। तो वही चीज़ है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।